अपने चैनल Hindi Gk Tricks पर आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं चाणक्य को, क्योंकि जो प्रीवियस वीडियो था उसमें हमने मेगास्थनीज को और उससे पहले वीडियो में हमने जो डिस्कस किया था वो चंद्रगुप्त मौर्य को डिस्कस किया था। इन सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो ये जो मेगास्थनीज और चाणक्य को हम डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि इनका संबंध जो है चंद्रगुप्त मौर्य से है, इसलिए हम इनको भी डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि इनसे जो एक दो क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे के सारे मैं इस वीडियो में कवर अप कर दूंगा। छोटा सा ये वीडियो होने वाला है। तो चाणक्य का जो जन्म हुआ था ये 375 ईसा पूर्व में हुआ था। चाणक्य का जन्म कब हुआ था? 375 ईसा पूर्व में। देखिए आप इसको याद रख सकते हैं, अच्छी बात है। अदरवाइज ये ज़्यादा एग्जाम्स में पूछी नहीं जाती है डेट के चाणक्य का जन्म कब हुआ था। चाणक्य का जो मूल नाम था वो क्या था? विष्णुगुप्त था। ये इंपॉर्टेंट है, ये कहीं भी पूछ लिया जाता है या विष्णुगुप्त के नाम से इनसे क्वेश्चन बन जाता है। और जो चाणक्य के पिता थे इनका नाम क्या था? चणक था। चाणक्य के पिता का नाम क्या था? चणक था। चाणक्य की माता का जो नाम था वो चनेश्वरी था। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नाम क्या था? चणक, और माता का नाम था चनेश्वरी। चाणक्य को भारत का मैकियावेली भी कहा जाता है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, एग्जाम्स में बहुत बार ये पूछा गया है और पूछा भी जाता रहेगा कि निम्नलिखित में से किसको भारत का मैकियावेली कहा जाता है या चाणक्य को कौन सी जो उपनाम है वो दिया जाता है। चाणक्य क्या थे? चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री और मुख्य सलाहकार थे, क्योंकि इन्होंने जो हेल्प की थी चंद्रगुप्त मौर्य की, है ना, घनानंद को हराने में। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्या था, घनानंद क्या था, चाणक्य की काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती की थी, भरी सभा में की थी। अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? चाणक्य ही हैं। ये इंपॉर्टेंट है, अर्थशास्त्र इन्होंने लिखी है। और अर्थशास्त्र का जो विषय है वो क्या है? राज व्यवस्था है। पुरा यानी पुराणों में चाणक्य को दुई दुई विसर्जज, जिसका मतलब क्या होता है? श्रेष्ठ ब्राह्मण कहा गया है। ध्यान रखना, श्रेष्ठ ब्राह्मण कहा गया है। तो एग्जाम में डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से किसे श्रेष्ठ ब्राह्मण कहा गया है, या ये पूछा जा सकता है कि द्विजर्षभ का अर्थ क्या होता है, द्विजर्षभ का अर्थ क्या होता है। और चाणक्य की जो मृत्यु थी ये 283 ईसा पूर्व में हुई थी, 283 ईसा पूर्व में। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि चाणक्य से जुड़ा अगर कोई भी आपसे क्वेश्चन बनेगा तो वो यहीं से बन जाएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।